नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर लरित कुमार गंगेले आपका अपने चैनल पे एक बार फिर स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़ादा महतुपूर्ण है क्योंकि ये है मल्टीपल स्कलरोसिस के बारे में और अगर आप मल्टीपल स्कलरोसिस के बारे में कुछ ऐसी बाते जानना चाहते हैं जो किसी भी यूटीव वीडियो में या किसी भी किताब में नहीं लिखी और वो बातें आपके परिजनों के treatment में आपके treatment में आगर मेरे किसी student के patient को multiple sclerosis है तो उसके treatment में आपके लिए बहुत जादा काम आ सकती है तो दोस्तों मेरा निवेदन है कि इस वीडियो में अंत तक बने रही है और बिल्कुल सटिक और पिन पॉइंट homeopathic treatment of multiple sclerosis को जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए तो दोस्तों वीडियो में मिलते हैं तो आप सब जिस तरह से जानते हैं कि यह वीडियो multiple sclerosis के बारे में हैं तो multiple sclerosis क्या होता है multiple sclerosis बूल भूत रोप से central nervous system मतलब brain और spinal cord का disorder होता है अब इसको समझने से पहले थोड़ा सा हम अगर हम central nervous system के संरचना के बारे में जान लें तो इसको समझना ज्यादा आसान होगा especially मेरे non-medical दर्शकों के लिए तो मित्रो हमारा जो central nervous system है मतलब हमारा दिमाग और हमारा spinal cord वो जो होता है वो neuron से मिलके बना होता है अभी आप जैसा देख पा रहे हैं कि जो neuron होता है उनके design के अंदर उसके तीन पार्ट होते है एक neuron के diagram अगर आप देख पा रहे हैं तो कि एक जो होता है body होता है एक shaft होता है और end में dendrites होते हैं यह basically एक unit है जैसे rail guard कई डबों से मिलके बनती है उसी तरह से mano nervous system इन neurons की लड़ी से मिलके बनता है तो यह neuron उसके बाद उससे दूसरा neuron जुड़ता है और एक तीसरा neuron जुड़ता है जैसा अब diagram में देख पा रहे हैं neuron जो रहता है उसकी जो shaft मतलब जो उसकी जो बीच में जो shaft जो एक लंबा सा तना रहता है उस तने के उपर myelin sheath लगी रहती है इन myelin sheath का काम यह रहता है कि यह basically insulation provide करती है neuron के अंदर conduction को कहने का मतलब है कि जितनी लंबी myelin sheath है वहाँ पे signal नहीं आएगा signal उसको insulate करके next myelin sheath और इस myelin sheath के gap पे आएगा उसी तरह से जब यह signal आगे बढ़ेगा तो यह इस myelin sheath के पूरे हिस्से को छोड़ देगा और यह अगली myelin sheath और इस myelin sheath के gap पे जाएगा मतलब signal straight forward बढ़ने की बजाए myelin sheath के कारण उचल उचल के signal चलते हैं और यही कारण है कि nervous system और nervous responses की रफतार बहुत ज़्यादा होती है medical की field में इसको saltatory conduction बताया गया है और यह सिर्फ myelin sheath के कारण ही होता है so myelin sheath technically क्या करती है कि हमारे nervous system की speed को maintain करने में काम आती है अगर एक example दूँ कि अगर मैं सुई चुब हूँ तो कितनी जल्दी वो signal मेरे brain तक पहुंचते हैं और वहां से sensory signal जब brain तक पहुंचा brain को पता लगा कि सुई चुबी है तो वहां से तुरंट कितनी जल्दी motor signal आते हैं और मैं अपने हाथ को पीछे हटा लेता हूँ किसी भी एक pain होने पे या सुई चुबने पे या काटा लगने पे तो आप सोच सकते हैं कि nervous system इतना ज़्यादा तेज है और ये nervous system इतना ज़्यादा तेज और इतना ज़्यादा को बहुत ज़्यादा high grade तक ले जाती है और इसी के कारण nervous system is one of the most responsive system of the human body इससे तेज response कोई भी system का नहीं रहता है जितना तेज response nervous system का होता है तो दोस्तों हमने ये समझा कि ये क्या है myelin sheath समझना जरूरी था अब multiple sclerosis में क्या होता है अब as far as the definition of the multiple sclerosis is concerned तो इसकी definition myelinating disease in the nervous system is known as the multiple sclerosis या बड़ा मैं simple language में बता रहा हूँ कि जो demyelinating disease ऐसी कोई भी बीमारी जिसके अंदर nervous system के अंदर जो myelin sheath है उनका degeneration होने लगता है तो उस बीमारी को हम multiple sclerosis कह सकते हैं तो इसकी जो लिखित परिभाशा है वो ये है कि demyelinating disease in which the insulated covering of the nerve cell in brain and spinal cord get damaged and this damage disrupts the ability of the part of nervous system to communicate it is known as the multiple sclerosis तो इसके अंदर कुछ भी नहीं होता है दोस्तों कि ये जो हमारा nervous system का unit मतलब neuron और neuron का जो मैंने exon बताया है इस exon पर जो myelin sheath होती है कि नहीं कारण से जब ये myelin sheath deactivate या फिर degenerate होने लगती है तो उसी को हम बोल सकते हैं कि ऐसा कोई भी demyelinating disease जो है उसको हम multiple sclerosis की परिभाशा दे सकते हैं यहां पर मैं एक और चीज clear करना चाहूंगा कि यह basically multiple sclerosis is only pertaining to the demyelination of exon मतलब इसको कई नाम से संभोधित किया जाता है इसको multiple sclerosis बोलते हैं इसको demyelinating neuropathy भी बोलते हैं इसको जो है गुलिन बार syndrome भी कहा जाता है कई जगे और इसी चीज़ को demyelinating nervous disease यह कई नाम है इसके पर इसका मतलब सिर्फ एक है कि जहां पर भी myelination of exon degenerate या खतम हो जाता है या कम हो जाता है या उसका reduce reduction हो जाता है उस disease को हम बोलते हैं multiple sclerosis की परिभाशा में रखा है और इस बीमारी के अंदर यह जो मैंने आपको list बताई चार बीमारी हों की यह इनको भी रखा जा सकता है अब दोस्तों आते हैं इसके cause के ऊपर इसका cause क्या होता है इसका जो cause होता है वो basically autoimmune disorder में इसको बताया गया है कि यह autoimmune disease है auto मतलब खुद का immune मतलब immune system और disease मतलब बीमार पड़ जाता है तो autoimmune disease का अर्थ ही यह होता है कि जब हमारा शरीर का प्रतिरोधक तंत्र हमारे खिलाफ ही जब काम करने लगता है तो उसको हम बोलते है autoimmune disease और multiple sclerosis is just like that कि इसके अंदर हमारे शरीर के अंदर ही कुछ ऐसी antibodies बन करते हैं तो कहीं न कहीं multiple sclerosis के cause को ही उसका pathology भी या pathogenesis भी समझा जा सकता है कि हमारे शरीर का nervous system ही हमारे खिलाफ काम करता है और वो सारे license बनाता है जो हमको CT scan MRI पे दिखते हैं in the form of the license of multiple sclerosis फिर भी यह cause भी है यह इसका pathogenesis हुआ basically कि हमारा immune system इसको खुद पैदा करता है हमारे खिलाफ antibody के द्वारा दिमाग और spinal cord पे attack करके तो अब सोचने वाली बात यह है कि फिर भी इसके cause क्या होंगे यह तो ठीक है यह तो एक प्रक्रिया है ना कि किस प्रक्रिया के through यह बीमारी पड़ती है तो हम cause पे अगर चर्चा करें तो इसके जो cause है according to allopathic modern medicine इसके क कोई भी ऐसे cause नहीं बताए गए है कि यह क्यों होती है बीमारी इसका अभी तक science को पता ही नहीं है कि यह क्यों होती है अगर यह होती है तो किसी में क्यों होती है तो as far as the allopathic is concerned तो इसका ऐसा कोई specific cause नहीं है फिर भी कुछ points है जिसके उपर इसको as a causation की sector में रखा जा सकत है जो कि एक है जैनेटिकल इनहेरीटेंस की यह देखा गया है कि जैनेटिकल इनहेरीटेंस होने के कारण कई लोगों के अंदर जैनेटिकली कुछ पीडियों के अंदर एक दो पीडि छोड़के multiple sclerosis के cases देखे गए हैं जो दूसरा है कुछ viral infection से ऐसा science जानता है जिसके बा तो मैं अपनी थेओरी इसके पीछे जो मैं जिसके बारे में बात कर रहा था जो मैं आपको बताना चाह रहा था जिसके लिए मैंने कहा कि आपको यह multiple sclerosis के बारे में कहीं पे भी नहीं मिलेगा वो मैं थेओरी आखरी में रखूंगा इस वीडियो के क्योंकि उस थेओरी क इसके कॉजेशन से भी है और इसके उपचार मतलब इसके ट्रीट्मेंट से भी वो रिलेशन रखती है मतलब पॉजेशन और ट्रीट्मेंट यह दोनों चीज़े में आपको एंड में उसका बताऊंगा इसके सायन और सिम्टम क्या होंगे देखे मल्टिपल स्किलरोसी के सायनन और सिम्टम बड़े सिंपल से आते हैं जिस हिस्से में उसको पेशेंट को लीशनस बने हैं वह जो हिस्से पेडिपेंड करता है कि इनको कौन-कौन से सायन के कि अनिव 만गे वेसिकली आज तक जितने केस आया हैं उसमें से 60% केसे कहीं न कहीं उनका MS का डाइगनोसिस हुआ था विज्वल सिम्टम्स के ऊपर अब वैसे अगर सिम्टम्स का साइन इंड सिम्टम का क्लासिविकेशन भी हम कर सकते हैं कि दिमाग के जितने काम होते हैं वो काम जो रहेंगे वो हमपर्ड हो जाएंगे जैसे कि सेंसरी सिस्टम हम लोग दिमाग से कहा है सेंस करते हैं चीजों को यह मैं छू रहा हूं तो मैं कैसे सेंस कर रहा हूं ब्रेंस से तो यह जो तिंगलिंग होगी, सुई चुबने सा होगा और कई केसे इसके अंदर अनेस्थीसिया और हाइपरेस्थीसिया भी देखने में आता है मतलब अनेस्थीसिया मतलब सुन हो जाना और हाइपरेस्थीसिया मतलब बहुती ज़्यादा सेंसेशन होना एक एरिये में वो pain भी हो सकता है कुछ undulating sensation तो sensory alterations में क्या क्या आपने देखा sensory alterations में हमने देखा numbness देखी हमने tingling देखा, हमने anesthesia देखा, हमने hyperesthesia देखा उसी तरह से दिमाग का दूसरा काम है sensory signal को लेने के बाद motor reaction करना मतलब यह motor signal, यह मेरा voluntarily मैं हाथ हिला रहा हूँ और in the form of paralysis और complete paralysis मतलब paralysis और partial paralysis and complete paralysis तो हमको यह paralytic symptom देखने में आते हैं अगर यह symptom नहीं भी है तो initial phase में हमको muscles की weakness भी देखने में आ सकती है और एक चीज़ जो बहुत importantly एक MS के patient में अगर बीमारी थोड़ी advance stage में चले गई है तो वो देखने में आएगी वो होगा पाना चलने में उतना confidence नहीं रहना तो यह सब motor alteration है motor alteration में हमने क्या क्या देखा हमने paralysis देखा हमने paralysis देखा हमने muscular weakness देखी और हमने in coordination देखा मैंने जैसा कि आपको इस sign and symptom के शुरू में बोला था कि जो visual symptoms होते हैं वह एक multiple vision हर चीजें दो दिखती है उसका कारण यह होता है कि जो हमारा आख से optic nerve निकलती है और वो cilia tarsica के पास से cross होके optic chiasma बनाके वो पीछे की तरफ visual area पे जाती है visual area हमारा occipital lobe में होता है तो आगर यह listen उस area में कहीं पाए जाते हैं और यह जो कि यह जो पहला diagnostic symptom जो एक MS के patient के अंदर जो सबसे पहले symptoms में से जो symptom आएंगे वो होगा visual disturbance in the form of diplopia और यह बहुत जादा बढ़ने के उपर blindness भी हो सकती है कि अगर वो optic nerve के रास्ते में ही MS का listen बनाया तो optic nerve को damage करेगा तो in that case partial blindness यह complete blindness diplopia and pain in eye भी देखने में आया है तो तीन जो symptom main category में हो गए sensory alterations motor alterations and visual disturbances और जो चोथा होता है autonomic nervous system के disturbance के कारण जो symptoms होते हैं मतलब autonomic nervous system मतलब nervous system का वो पार्ट जो की हमारे control में नहीं है जिसका काम करना हम realize नहीं कर पाते हैं क्योंकि nervous system दो भागों में डिवी भाजीत है पहला है somatic मतलब जो हमारे voluntary control में है और एक होता है autonomic autonomic के भी दो पार्ट होते है sympathetic और parasympathetic तो यह autonomic nervous system nervous system का वो हिस्सा है जो काम करता है पर हमें उसका realization नहीं होता जैसे कि हमारी सांस चलना हम सांस लेते हैं हमें पता नहीं चलता हम रात में सोते हैं सांस तो बंद नहीं होती है सांस चलती रहती है that is due to the autonomic nervous system हमारी आतों की चाले है है न हमारे अंदर के organs के secretions यह सब कुछ autonomic nervous system करता है और क्योंकि MS के patient के अंदर क्योंकि brain affected है तो यह autonomic nervous system भी उसका affected मिलता है जिसके वज़े से कुछ symptoms आते हैं जो autonomic disturbance की निशानी है जैसे कि stool को न रोक पाना urination को न रोक पाना और उसके साथ साथ और कई चीज़े constipation है न कई बार यह अगर मान लो आपको respiratory या फिर multiple sclerosis की definition इसके हमने causes के बारे में चर्चा करी इसके sign and symptoms के बारे में चर्चा करी यह सब detail में करा अब दोस्तों आते हैं वीडियो के सबसे important हिस्से में जिसकी में बात कर रहा था कि इसका treatment क्या होगा इसका treatment repertory में लिखी गई medicine पर होता है जैसा कि हर बिमारी का होता है पर वहां पर मैंने एक अजीब चीज़ नोट करी कि जब मैं multiple sclerosis आज से 5 से 7 साल पहले जब मेरे को पहला case मेरा मिला था क्योंकि यह काम मैं 15 साल से मैं homeopathic practice कर रहा हूं उस case के अंदर मैं at the time of searching the repertory on the multiple sclerosis जो की clinical rubric में लिया था मैं तो कि clinical rubric ही लेना पड़ाएगा multiple sclerosis के और तो ऐसा कुछ है नहीं symptom या कोई rubric आप बनाई नहीं सकते वहां पर मेरे को natrium medicine देखे थे इन दे सेकेंड वन medicine is the CPI तो तब तो मतलब बहुत ही मतलब में immature थे practice में तो हमने वह medicines दी और आप मानेंगे नहीं बहुत कमाल के result है मेरे 15 साल के career में अभी तक मैं कम से कम 25 से 30 के उपर cases पर काम कर चुका हूं जिसके अंदर से मैं सिर्फ 3 या 4 को नहीं बचा पाया या उन 70% से उपर cases के अंदर मैंने patient को bet पे नहीं लगने दिया मेरे पास आज भी शाक्ष है मैं आपको patient का interview करके बताऊंगा और patient की reports में आपको बताऊंगा जो current में मेरे पास जो एक साहिबा है एक madam है जो चल रही है इसके अंदर मैं उनका treatment कर रहा हूं आप सब देखेंगे और आप सब आशरे चकेत होंगे तो जैसा कि मैंने बोला था कि इसके cause के अंदर एक मैंने अपनी theory गड़ी है वो मैंने आपको बोला था क्योंकि वो cause भी है और क्योंकि वो treatment से भी तालुक रखता है मैं एंड में बताऊंगा दोस्तों जो नेट्रमियूर और सीपिया जो मैंन सलाश रहा था अब यह तो मेरे को medicine मिली रिपर्टरी में पर उसके साथ कुछ बहुत important बाते हैं जो मैंने note down करी जो की case की history में थी जो दो मैं मूलभूत case का मैं reference दूँगा कि जो दो महिलाएं थी मेरे पास एक जो महिला थी उनकी जो उमर थी लगभग 45-50 साल रही थी और जो एक मेरी female patient थी वो 27 साल की लड़की थी अब आप इनकी history को गौर से देखिएगा क्योंकि अब professional secrecy हमको maintain करनी है तो इसके अंदर मैं उन patients का नाम नहीं ले सकता यह मेरी मजबूरी है और फिर भी मैं इतना तो बता ही सकता हूँ जो 27 साल की जो लड़की मेरे पास जिसका case आया था वो चल नहीं पाती थी वो MS की patient थी उसकी history के अंदर मुझे जो बात मिली कि बचपन में जब वो छोटी थी तो she used to live somewhere in the नाकपर वो अपने रिष्टिदारों के पास रहती थी और वो वहां पे रहके पढ़ाई करती थी जब तब की बात है जब वो थी 15-16 साल की at that time उस लड़की ने मुझे बताया कि साब मेरा जो है मेरा रिष्टेदार जो थे जो मेल रिष्टेदार थे उसके जो भी रहे होंगे उसके रिष्टेदार वो उसको physically molast करते थे यहाँ पे इसका कारण है कहीं न कहीं यह उसके का आर्तिक आर्तिक हालत बहुत खराब थी कि वह अपने छोटे से नेटिव से बिलॉंग करती थी वह रहके पढ़ नहीं सकती थी तो उससे मुला स्टेशन जहिलना पड़ा और उसको जहलते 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 वह वहां पे उसने कई साल बिताये और इस ने एक प्रकार का emotional घाओ उसको पैदा कर दिया था एक प्रकार का emotional wound ठीक है ना जो दूसरा case जो 50 years की जो मेरी female patient थी उनके साथ भी कुछ ऐसा ही case था कि she was going through the divorce with her husband और उनके जो husband थे वो उनको बहुत ज़्यादा embarrass करते थे उनके office में चले जाना, office में जाके गाली गुपता करना, कहीं पे भी शराब पी के उनके साथ दुर वेहार करना और जब वो लोग अलग नहीं हुए थे, अलग होने वाले थे उसके पहले भी कई साल तक उस लेडी ने इस आदमी की छिछोरी हरकतों को जेला था, इसके साथ में कुछ और जो आपको बताऊंगा कि एक male के अंदर multiple sclerosis का जो case थ थे, वो basically बहुत ही जादा financial burden में थे, और वो financial burden में रहने के कारण उस वजए से, वो कहीं न कहीं उनके उपर भी mental bound थे, कि उनको future का डर था, कि financial ruins का डर था, और मैंने जितने भी अपने 30 case देखे, अब मैं हर एक case का तो data नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि मेरे को अपने पहल इसमें बकाइदा जानता था कि मुझे क्या देखना है एक patient के अंदर मेरे को एक patient की history में क्या चीज लेनी है, और दोस्तों आपको जानके बड़ा अश्चर होगा कि कहीं न कहीं ये जो चीज थी, ये जो mental symptom था, कि कोई न कोई emotional cost था इन लोगों की बीमारी के बीचे, कि इ इसी एक condition में थे वो लोग कि वो उस बुरी भावना को जो भी उनके अंदर पल रहा था वो उसको निकाल नहीं पाए, और उस वज़े से कहीं न कहीं, उनके अंताह मन के अंदर जो बातें दबी रह गई, उन दबी हुई बातों के कारण ही कहीं न कहीं, extrovert ना होने के इन लोगों के साथ इस तरह की multiple sclerosis की problem शुरू हुई, और ये बात सत्य है क्योंकि अगर ये मेरे को एक case में दिखता, तो मैं मानता कि चलो ये मेरा misconception हो सकता, दो में पर, तीस cases में ऐसा हो, ये impossible है, और सबसे उपर बात कि जो मैंने theory गड़ी, उस theory को हम, जब भी हम एक treatment कर गड़ते हैं, तो एक हम patient के अंदर एक theory को गड़ते हैं, एक hypothetical theory गड़ते हैं, कि आर इनके साथ ये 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 चीजें चल रही है, और इस कारण से, इस symptom पे भी ये दवा है, इस cause पे भी ये दवा है, इस modality पे भी ये दवा है, हम एक medicine को निकालते हैं, ultimately उस medicine को हम देते हैं, और ultimately जब वो case cure हो जाता है, तो वो ही medicine हमारी remedy बन जाती है, तो यहाँ पे मेरे को natrium-mure एक बहुत important remedy इन लोगों के अंदर देखने में आई, और ये कारण बिलकुल सही है, कि देखिए हम जो है emotional animals हैं, basically human beings में और animal में सिर्फ एक बात का फरक होता है, कि animal में भी भावनाव रहती हैं, पर humans के अंदर, क्योंकि हमारा intelligence बहुत जादा है, तो उन भावनाओं को हम जादा अच्छे से interpretate कर पाते हैं, अब मैं आओंगा natrium-mure के उपर, जैसा कि हम जानते हैं कि जो emotional cause के लिए जो सबसे primary medicine, पूरी materia medica में लिखी गई है, वो है natrium-mure, natrium-mure का नाम कई स सारी दवाओं के साथ आता है, जैसे कि suppressed anger, stephysagria, colosynth, contradiction in the mental frame, ignitia, contradictory medicine, उसके अंदर बड़ा contradicting symptom आते हैं, chamomilla, anger, irrelevant anger and irrelevant irritability, chamomilla, तो आपन को ये अच्छे से पता है कि कुछ मानसे भावना होती हैं, जो हर एक व्यक्ति में आती हैं, अब दो प्रकार के व्यक्ति होते हैं, एक जो उस भावनाओं को अपने circumstances के कारण व्यक्त कर सकते हैं, और जो दूसरे प्रकार के व्यक्ति होते हैं वो उस भावना के कारण, उस भावना और अपने अपनी परिस्थितियों के कारण वो कहीं पर व्यक्त नहीं कर सकते हैं, जैसे वो मेरी जो 17 साल की जो पेशेंट थी, क्योंकि अब husband उनका उनके साथ ill-behave कर रहा है, और वो इस बात को कहीं जा नहीं सकती थी, बता नहीं सक देंगे, mental of natriumure आपको मिलेंगी, कि ailments from the emotions, ailments from the suppressed emotions, ailments from the reserved displeasure, ailments from the disappointed love, एक और चीज़ जो natriumure patient के बारे में, अपने सबने पड़ी है, और मैं बोलता हूं, किसी भी बंदे को मैं बोलूँगा, homeopathy field के, वो चाहिए practice कर रहा हूं नहीं, पर वो माने का इस बात को, कि natriumure को अपने को जब पढ़ाया गया था, तो as a introverted patient पढ़ाया गया था, natriumure is a very introverted person, वो बात नहीं करना पसंद करता है, वो दूसरे के सामने रोना नहीं पसंद करता है, उसके बीचे उसका कोई भी हो, कुछ-कुछ भी हो सकता है, वो हो सकता है अपनी परिस्थितियों के कारान express नहीं कर रहा हो, या वो यह सोचता हो कि यार मेरे को लोग कमजोर समझेंगे, अगर मैं कमजोर साबित हो गया, तो मेरे साथ ही जो दुर वेवार हो रहा है और बढ़ जाएगा, तो वो अपनी बातों को जाहिर नहीं करता, और यही जाहिर ना करने की tendency के कारण, यह एक time bomb की तरह हो जाता है, कि time bomb के अंदर बिलकुल बत्ती में आग लगाई और उसके अंदर तक चीज़ें चली गई है, अब क्योंकि कुछ बाहर नहीं आ सकता, तो वो फटे लाए, it is just like that, CPI, CPI यहाँ पर क्यों आई, यह मतलब multiple sclerosis में CPI आने की दो कारण्ट है, दोनी इंफेक्ट तीन कारण्ट है, चुप तहला, कि अगर आप गौर से देखेंगे, तो नेटरम्यूर का natural complementary जो बताया गया है, that is the CPI, मतलब जब नेटरम्यूर अपना काम पूरा कर लेगी, तो उसको complement करने को हमको CPI देनी पड़ेगी, और CPI के बाद हम फिर नेटरम्यूर follow कर सकते हैं, क्योंकि यह दोनों medicine सा mutually complementary to each other, पहला कारण्ट CPI क्यों आई, दूसरा कारण्ट, जिस जगे नेटरम्यूर लिखी हुई थी, उसी जगे उसी grade में, first grade में CPI भी लिखी हुई थी, और यह लिखी कहा हुई है, यह भी मैं आपको बता देता हूं, कि एक online repository आती है, जिसका नाम है complete dynamics, similia.com पे आप जाएंगे, या plainly आप complete dynamics टाइप कर देंगे Google पे, तो you can download it on your mobile phone, on your android phone, on your apple phone, on your laptop, desktop, tablet, whatever you have, तो उसके अंदर जब multiple sclerosis को हमने सर्च करा, तो हमें यह primarily 2 medicine मिल तो दूसरा कारण नेट्रम्यूर देने, CPI देने का वो यह है कि वो first grade में लिखी है, third or most important कारण, जैसे कि मैंना बताया था कि initially इन्नों के अंदर diplopia के साथ साथ आई में pain का भी symptom आता था, तो वो जो आई के अंदर जो pain वाला symptom है ना, उस पे भी first grade में CPI ही आई थी, तो द तो यहाँ पर मैं नेट्रम्यूर को एक बार और उलेक करना चाहूंगा कि नेट्रम्यूर एक ऐसी दवा है, जिसके अंदर भावनात्मक कारण के कारण, physical body के अंदर symptoms appear होते हैं, नेट्रम्यूर का patient is highly emotional patient, पर वो जिस caliber में emotional है, उस caliber में उसके अंदर शमता नहीं है, अपने emotions को discharge करने के, और जहाँ पर discharge की बात आई तो कई classical homeopathy के अनिवाई ये चीज़ को समझ पा रहे हैं कि elimination is most important thing in the human body, और elimination की theory homeopathy के अंदर बहुत importantly बताई गई है, कि कभी भी कोई चीज़ का discharge होना भी जरूरी है, और suppression of discharges के कारण अपने अब बहुत सारे फसाद बताएगा कि eruptions के suppression होने के कारण, अस्थमा का हो जाना, mental emotions का suppression के होने के कारण, multiple sclerosis जैसी बीमारी का हो जाना, जो कि natriumure और इस पूरे के पीर वीडियो में हम चर्चा करी रहे हैं, कई जगे हमारे यां diarrhea suppress होता है, तो rheumatism को आता देखा गया है, abrotinum जैसी medicine में, इनको आप alternating symptom भी बो होते हैं कि body अपने आपको equilibrium में लाने के लिए कुछ चीज eliminate करती है, और उन चीजों को जैसे otoria, otoria मतलब कान से जो discharge है, वो classically homeopathy के अंदर बहुत important है, हमको उसको suppress नहीं करना है, हमको उसको ऐसी दवा से सही करना है, जो उसको promote कर देवा फिर ultimately उसको पूरा discharge करने के बाद कान सुखाया नहीं, तो उसके suppression से कोई भी symptom पैदा हो सकता है, बहरेपन से लेके पागलपन तक, अगर आप इन सब बातों को समझना चाहते हैं, तो honeymoon की theory of chronic disease को एक बार पढ़िए, पूरी किताब पढ़ने की जरुवत नहीं है, सिर्फ उसका जो introductory part है, कि how the chronic diseases comes in their existence, आप उ दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि यहाँ पर आपको दवाईयां मिल गई हैं, दवाईयों के अंदर मतलब multiple sclerosis के treatment के अंदर जो दो primary medicine till now I had found are natrium and CPI, especially if the case has its origin on the emotional ground of the body, emotional ground of mind में जगर case का origination हुआ है, यह जितना 30 case थे इनके साथ कही न कहीं कोई न कोई emotional कहानी चल रहे थी, कोई और यह लोग सब अपनी भावनाओं को बिल्कुल भी व्यक्त करने की स्थिती में नहीं थे क्योंकि उनलों की परिस्थितियां उस तरह की थी, और इसी वजह से मेरा मानना इनको बीमारी हुई है, no doubt सिफ यह दो medicine काफी नहीं है, इसके साथ आपको symptomatically बहुत सारी medicine दे symptom, nitricum के group में जाना पड़ेगा, अगर paralytic symptoms case के अंदर आ रहे हैं, तो उन paralytic symptoms के लिए हमको causticum हो गया, हमको phosphorus हो गया, हमको barita carb के उपर जाना पड़ेगा, और एक और बहुत important medicine जो की indicated हो सकती है, और generally होती है multiple sclerosis में, वो medicine है, phosphorus, phosphorus, phosphorus पे मैं कोशिश करूँगा, अलग से ए इतनी book के अंदर physiological material medica में लिखा है, यह पूरी एक line ही काफी है, phosphorus को समझने को in conjunction with the neurological disorder, कि the value which iron has for the blood, the value which calcium has for the bone, the same value phosphorus has for the brain, phosphorus के अंदर जो तत्तो होते हैं, वो होता है phosphorus, मूँकि वो phosphorus ही बनती है, तो phosphorus is the natural constituent of human brain, human brain का एक प्रतीशत हिस्टा जो है, वो phosphorus से बना है, और इसलिए यह कहा जाता है, कि जो value iron या ferrum group की एनेमिया और blood के लिए है, जो value calcium group की, अपने homeopathic calcium group की bones को लेके है, वही value phosphorus की है, neurological disorder, तो कहीं न कहीं, neurological disorder के अंदर आप phosphorus को बहुँ भी यूज कर सकते हैं, if it is indicated via the symptom, myasome and constitution also, तो मित्रों मैं समझ सकता हूँ कि आज आपने जो वीडियो अंत तक देखा है, इसके अंदर आप multiple sclerosis, human nervous system, demyelinating neuropathy, प्लस इसका treatment according to the homeopathic philosophy and especially on the mental ground, आप समझे हैं, और आप इस चीज को अपने cases के अंदर imply करके देखिए, मेरे जो दर्शक हैं, जो multiple sclerosis से गस्त हैं, या उनके किसी परीजन को ये बीमारी है, तो प्लीज आप इस वीडियो को गौर से देखें, और इसके अंदर बताई गई दवाओं को आप अपने registered medical practitioner की सला के बाद इस्तिमाल करें, और मैं पूरा विश्वास आपको दिलाता हूँ, कि आपको चौकाने वाले results मिलने वाले हैं, और मेरे सारे students भी इस दवा को अपने cases में यूज़ करें, और मुझे comment section में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपके कितने काम आया, तो दोस्तों अभी के लिए यहीं खतम करते हैं, बहुत जल्द अगले वीडियो में मिलते हैं, नमस्कार.